अब बात करते हैं कानपूर देहाद की जहां रसूलाबाद थाना छेतर के ग्राम रामपूर में एक 70 वर्सी महिला का सब घर में संदिक्स अवस्था में लटकते पाया गया परिवार जनों के मार पीट कर हत्या कर आत्महत्या का रूप देने के आरोप पर पुलिस ने मृतका के दमाद वा लड़की को हिरासत में ले कर सब को पीम के लिए भेज कर गहनता से जांस सुरू कर दी है ठाना रसूलाबाद के रामपुर निवासनी प्रेमा देवी पत्नी स्वर्गी जैराम उम्रलक बक सत्तर वर्स का सब ब्रिहस्पतिवार घर पर लटकता पाया गया गाँवालों ने बताया कि मृतका ने अपनी हिस्से की बारा बीगे जमीन लड़की आस्था देवी के नाम दस वर्स पहले बैनामा कर दी थी कुछ दिनों तक तो दामाद वा बेटी ने मा की अच्छी खातिरदारी की गाँवालों ने ये भी बताया कि घटना के कुछ दिन पहले मृतका ने अपने चारे वाली मसीन को बेश दिया तो दामाद वा नाती बेटी ने मृतका के साथ मार पीट भी की थी गाउवालों के आरोप है कि दामाद नाती बेटी ने मार पीट कर हत्या करने के बाद सब को फंदे में लटका कर आत्म हत्या का रूप देने का प्रयास किया है। पुलिस ने सब का पंचनामा भरवा कर सब को पियम हेत भेज कर दमाद्वा बेटी को पोस्तास के लिए हिरासत में ले लिया है. खाल लेकरिदो Departite कर साहि झाल खालxo पालो मत पिया करा पिलने कर से लिए हिरासत में लेकर आपजित्ष का टाव advocating कर से हिरें कर सक्षिकब जानसे साहि जानसे चुछ जानसे uss. भी किया तूधली खूदी ना बोला कि तूदी ना वोला कि अचाल जोटी जाने आ हूं रुटेए अचालो जाले अच्छी है। हादो पाला आचाले जोटी जाले जाले है हुट सकते हैं